जब कोई पंचमाक्षर ड, ण, ण, न, म दूसरे पंचमाक्षर के साथ जुड़ता है, पंचमाक्षर होते हैं कि जो हमारी वर्णमाला उस है उसमें हर एक लाइन में क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, इनके जो लास्ट में जो अक्षर होता है वो दूसरे पंचमाक्षर के साथ जुड़ता है, तब पंचमाक्षर ही लिखा जाता है, जैसे अन्न, सम्मान, अक्षरण, वाड़ में आदि। जब किसी शब्द में श, श, श में से तीन या दो का एक साथ प्रयोग हो तो वह वर्णमाला के क्रम से श, स, स ही आते हैं, जैसे शीर्षासन, शुश्रूषा आदि। जिन शब्दों के अंत में ई या उसकी मात्रा हो, बड़ी की मात्रा यानी, तो उसका बहुवचन बनाते समय ई या ई की जगह ई या छोटी की मात्रा हो जाएगी, जैसे मिठाई की मिठाइयाँ, कहानी की कहानियाँ। यदि य व ह के पहले स्वर रहित पंचमाक्षर ड़, ण, ण, न, म हो तो वहाँ अनुस्वार के स्थान पर पंचमाक्षर का ही प्रयोग किया जाता है, जैसे साम्य, पुण्य, कन्हैया आदि, अन्य आदि। नेक्स्ट है, जिन शब्द के अंत में ऊ की मात्रा हो तो उसका बहुवचन बनाते समय ऊ का ऊ हो जाएगा, जैसे वधू का वधुएँ और बहू का बहुएँ। जब अंतस्थ य र ल व और उष्म श श श है से पहले सम उपसर्ग लगता है तो वहाँ मैं के स्थान पर अनुस्वार ही लगता है, जैसे संवाद का संवाद, संशय का संचय का संचय और संहार का संहार, सॉरी संशय का संशय। किसी व्यंजन पर यदि स्वर की मात्रा शिरोरेखा से ऊपर हो तो अनुनासिक चंद्रबिंदु के स्थान पर बिंदी का प्रयोग किया जाता है, जैसे सिंचाई, यहाँ पे यहाँ मात्रा है तो यहाँ पे बिंदी आ गई, कहीं पे भी ह पे बड़ी की मात्रा है तो यहाँ पे बिंदी आ गई आती। यह बिंदी अनुनासिकता की सूचक है। यदि संबोधन बहुवचन में हो तो अनुस्वार का प्रयोग अशुद्ध है। शुद्ध रूप होंगे हे बालकों, भाइयों, बहनों। कुछ शब्दों के दो रूप प्रचलित है किंतु उनके मानक रूपों का प्रयोग करना उचित होगा, जैसे गए, ये मानकेतर है पहले की है लेकिन अब यहाँ पे गए, रुपए का रुपए, हुई का हुई और वस्तुएँ के वस्तुएँ। संस्कृत में हिंदी में आए जिन शब्दों के अंतिम वर्ण पर हलंत का चिन्ह लगता है वे प्राय हलंत के बिना लिखे जाने लगे हैं, जैसे विद्वान, महान, श्रीमान, पश्चात, अर्थात आदि। और आगे है वर्तनी संबंधी जो अशुद्धियाँ, यानी वर्तनी से संबंधी काफ़ी अशुद्धियाँ होती है जो मोस्टली स्टूडेंट करते हैं, तो यहाँ पे इनके शुद्ध रूप लिखे हैं, ये आपको अपनी बुक में अच्छे से पढ़ लेने हैं। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हुआ।